हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज मैंने अपने bougainvillea plant को रिपॉट किया है, ये देखिए। और रिपॉटिंग की वीडियो मैं ऑलरेडी डाल चुकी हूँ और फिर से मैंने इसलिए नहीं डाली है कि वीडियो लंबी हो जाती है। तो आप अगर चाहें तो मैं वीडियो का लिंक शेयर कर दूँगी। ये रही देखिए पहले वाले गमले की मिट्टी, ये इसी बकेट में ही लगा हुआ है शुरू से, चार से पाँच साल हो चुके हैं इसको। अब ये पुरानी मिट्टी को मैंने धूप लगवा दिया और आज इसमें मैंने नई मिट्टी डाली है सारी। ये देखिए बकेट कंप्लीट फिल करके फिर मैंने वीडियो बनानी शुरू की है। आप इससे और भी जानकारी जानने के लिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कीजिए। देखिए ये है पानी और इसमें मैं फंगिसाइड जो है वो मिलाने लगी हूँ और डायरेक्ट अब मैं इसको हिलाकर जो इसकी जड़ें हैं bougainvillea की इसमें डाल दूँगी। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप हल्दी का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए जड़ों में जा रहा है ये सीधा। इससे कोई भी जड़ रूट रॉट होगी या कोई भी प्रॉब्लम होगी तो फंगस नहीं लगेगी, जड़ें सही रहेंगी। और अब मैंने इसमें मिट्टी ऊपर से डाल दी है और हाथ से इसको प्रेस कर दूंगी ताकि कोई बबल्स एयर के ना रह जाएं। जो bougainvillea plant है ये घर में लगाने के लिए बहुत ही सुंदर पौधा है। अगर ये आपके घर में लगा है तो आपकी गली से निकलने वाला एक बार ज़रूर मुड़कर पीछे ज़रूर देखेगा। तो इसमें कई तरह के फूल आते हैं, कई रंगों में फूल अवेलेबल रहते हैं इसके। और अगर ये आपने घर में मेरी तरह ही बास्केट में या गमले में लगा रखा है तो आप सर्दियों में इसकी हार्ड प्रूनिंग ज़रूर करें। मैंने भी की है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.